दोस्तों, इस वीडियो हम बात करेंगे इस tia coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 13.9 यूएसडी पर ट्रेड कर रहा है। एक अच्छा ब्रेकआउट, एक अच्छा क्विक पंप इसकी प्राइस में बैक टू बैक देखने को मिल रहा है और बैक टू बैक ये कॉइन नए लेवल्स को ट्राई कर रहा है। जैसा मैंने आपको प्रीवियस वीडियोज़ में बताया था, एज इट इज़ ये कॉइन मूव कर रहा है। अभी इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे, as a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नज़रें बना रख सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहां पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके। चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजोल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। और जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 14 यूएसडी पर अभी ये कॉइन ट्रेड कर रहा है और सुबह के टाइम में, नाइट के टाइम में इस कॉइन ने 14.5 यूएसडी वाला लेवल ट्राई किया। कल भी इस कॉइन ने 14.78 यूएसडी वाला लेवल ट्राई किया था। डेली का चार्ट ओपन करें तो लिस्टिंग के बाद से लगातार ये कॉइन ब्रेकआउट ले रहा है, लगातार ये कॉइन नए लेवल्स को ट्राई कर रहा है। और नवंबर स्टार्टिंग में जो लिस्टिंग हुई थी उसके बाद से अभी तक इस कॉइन ने लिस्टिंग प्राइस से अगर हम कैलकुलेट करें तो ऑलमोस्ट 700% से ज़्यादा का मूवमेंट इस कॉइन में देखने को मिला है। साथ के साथ में हमने जो स्टार्टिंग में इस कॉइन में एंट्री शेयर की थी लिस्टिंग के बाद जब ये स्टेबिलिटी लेवल था, यहाँ जो हमने एंट्री शेयर की थी वहाँ से जिन लोगों ने बाय करके रखा हुआ है, अपने पोर्टफोलियो में इस कॉइन को होल्ड किया हुआ है, उनके पोर्टफोलियो में 500%, 600% से ज़्यादा का प्रॉफिट इस कॉइन में देखने को मिल रहा होगा। दूसरा, बीच में नवंबर के एंड में जब इस कॉइन में एक और अपोस्टी आई थी, वहां पर भी आपने बाय करके होल्ड किया हुआ है तो आपके पोर्टफोलियो में 150% का ईजिली प्रॉफिट होगा। बाकी जो क्विक टारगेट्स हमने बताए थे, जैसे जैसे इस कॉइन के जो हमने क्विक टारगेट बताया, as it is a coin move करके वो उन लेवल्स को तो हिट कर ही रहा है, प्रॉफिट तो आप जनरेट कर ही रहे हैं। डेली के अंदर अगर हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस एरिया की बात करें तो 13 यूएसडी से ऊपर इस कॉइन की डेली क्लोजिंग देखने को मिल रही है और 11.8 से लेकर 12 यूएसडी वाला जो लेवल है, जो इस कॉइन के लिए यहाँ पर रेजिस्टेंस एरिया था, इस लेवल को इस कॉइन ने ब्रेक करके और दो दिन पहले की जो क्लोजिंग है वो 12 यूएसडी से ऊपर ऊपर की अच्छी स्ट्रॉन्ग कैंडल देखने को मिली। कल की क्लोजिंग भी 12 यूएसडी से ऊपर देखने को मिली, यानी कि ओवरऑल 4-5 दिन की क्लोजिंग हमें 12 यूएसडी से ऊपर देखने को मिल रही है। और ओवरऑल ये कॉइन ड्रॉप तो हो रहा है लेकिन 12 यूएसडी 12.5 वाले लेवल से वापस मूव कर रहा है। यहाँ पर अगर देखें तो 14.78 वाला जो लेवल ट्राई किया था, आ, उसके बाद इस कॉइन ने ड्रॉप लिया 12.8 वाले लेवल तक प्राइस गई, फिर 14.5 को ट्राई किया, 12.7 को यहाँ ट्राई किया और ओवरऑल बार बार 14 से ऊपर वाले लेवल को ट्राई कर रहा है। डेली के अंदर इस कॉइन को 14 यूएसडी के अराउंड, 14.2 के अराउंड में एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस एरिया है जहाँ से रिजेक्शन फेस करने को मिल रहा है, लेकिन नॉर्मल रिजेक्शन है, कोई बहुत ज़्यादा हार्डली रिजेक्शन एरिया नहीं है। यहाँ पर नवंबर के स्टार्टिंग में 2.35 वाले लेवल पर हमने आपको एंट्री शेयर की थी, वहाँ से क्विक टारगेट्स हमने बताए थे, शॉर्ट टर्म में टारगेट बताए थे, नवंबर एंड तक के टारगेट बताए थे कि नवंबर एंड तक ये कॉइन 8 टू 10 यूएसडी जाएगा। और यहाँ इस कॉइन ने यहाँ पर 7 यूएसडी तक ट्राई किया था, फिर ड्रॉप हुआ और नवंबर एंड तक इस कॉइन ने यानी कि ये दिसंबर स्टार्टिंग, देखिए कोई भी टाइम फ्रेम जब भी मैं आपको बताता हूँ इसका मतलब एग्जैक्टली ये नहीं है कि 30 नवंबर ही है। नवंबर एंड का मतलब ऐसा नहीं है कि 30 नवंबर तक चला ही जाएगा, 25 ऑफ नवंबर को भी जा सकता है या 3-4 दिसंबर तक भी जा सकता है। तो इतना प्राइस आपको टाइम पीरियड में ये रखना है। दूसरा प्राइस रेंज जब भी बताते हैं तब आपको दोनों लेवल्स पर कुछ कुछ पार्ट सेल ज़रूर करना है। 8 टू 10 यूएसडी का मतलब है कि 8 यूएसडी पर आपको 40-50% पार्ट ज़रूर सेल करना है। और जिन्होंने उतने टाइम होल्ड किया, जो 1 मंथ होल्ड कर सकते थे उन्होंने 8 और 10 यूएसडी पर सेल किया। जो उससे ज़्यादा टाइम होल्ड कर सकते हैं उनके पोर्टफोलियो में अभी भी कॉइन एड है। और हमने जैसा आपको बताया है कि कोई भी कॉइन जब तक आपके पोर्टफोलियो में एड रहे और उससे रिलेटेड कोई भी अपडेटेड लेवल्स का वीडियो आता है आपको ज़रूर वॉच करना है। इससे आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर होती है कि कितने टाइम आप होल्ड, और जैसे मान लीजिए मार्केट का ऐसा रहता है कि जैसे मार्केट मूव कर रहा मूव कर रहा हमने आ, सोच लिया कि हम 1 मंथ होल्ड कर सकते हैं और जैसा बेसिकली हमने आपको लेवल्स बताया उस हिसाब से मूव भी कर रहा है कॉइन। फिर आपका दिमाग, आपको ने सोचा कि नहीं यार इसमें हमें अच्छा प्रॉफिट हो रहा है, नहीं नहीं निकालना है, मैं आपको और भी 2-4 महीने 6 महीने होल्ड करना चाहता हूँ, तो आपका मूड चेंज हो जाता है तब तक। और हम भी आप वीडियो शेयर कर देते हैं कि अभी इसमें ये सिनेरियो है, यहाँ पर ये स्टेबिलिटी मेंटेन करेगा, यहाँ से वापस बाउंस बैक होगा, या इस लेवल के बाद ड्रॉप होता है तो किस लेवल तक प्राइस जाएगी। अब उसमें आप कैलकुलेट कर लेंगे कि आ, मेरी बाइंग जो है ये यहाँ पर है, यहाँ तक प्राइस आने के कोई चांसेस नहीं है, तो मुझे सेल करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। जैसे जिनकी 2.35 या 3 यूएसडी से नीचे की बाइंग थी, जब इस कॉइन ने मूव किया था और यहाँ प्राइस ड्रॉप हो रही थी तब मैंने आपको बताया था कि जो एग्जिट करना चाहते हो वो इस लेवल पर एग्जिट कर सकते हैं, लेकिन जिनकी बाइंग 3 यूएसडी या 3.5 से नीचे की भी है उनको नहीं घबराना, वो होल्ड करना चाहते कर सकते हैं। 10 यूएसडी को भी क्रॉस करेगा। अब नवंबर एंड तक या दिसंबर स्टार्टिंग तक 10 यूएसडी जाएगा, इसका मतलब इससे ऊपर भी जाएगा, तो 10 को भी क्रॉस करेगा, 13 14 को भी जाएगा, 16 18 को भी जाएगा, लेकिन स्टेप बाय स्टेप मूव करेगा। तो यहाँ हमने 5.5 पर बाई किया, यहाँ भी बताया था कि जिनकी होल्डिंग है वो होल्ड रख सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा अभी दो दिन पहले मैंने और ट्वेल्व ऑफ दिसंबर को भी वीडियो शेयर किया था जिसमें मैंने क्विक टारगेट्स आपको बताए थे। दूसरा दिसंबर एंड या फिर जनवरी के मिड तक का, मतलब ऑलमोस्ट वन मंथ आप ट्वेंटी डेज से लेके थर्टी डेज का वेट कर सकते हैं, वो सिक्सटीन टू एटीन तक का टारगेट रखे था। दूसरा जो क्विक प्रॉफिट जनरेट करना चाहते थे उनके लिए 13.5 और 14.5 दो लेवल मैंने बताए थे, जिसको इस कॉइन ने 14 दिसंबर को ही हिट कर दिया था और 14 के बाद फर्स्ट लेवल को हिट किया था, उसके बाद 14.5 को कल हिट कर दिया। तो ये लेवल्स पर आपने सेल करके प्रॉफिट बुक किया। दूसरा जिनके पोर्टफोलियो में एड है वो कमेंट करके ज़रूर बताएँ और उनको चीज़ें क्लियर हो रही होगी। जैसे जिन्होंने फाइव यूएसडी पर बाई किया था, टेन यूएसडी का राउंड सेल करना चाहते थे, मैंने टेन से पहले ही वीडियो शेयर कर दिया था और रेगुलर बेसिस पर वीडियो शेयर कर देता हूँ कि आप अभी होल्ड कर सकते हैं, टेन से ऊपर भी जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अभी भी जैसे ड्रॉप भी होता है तो मैक्सिमम जो ड्रॉप है वो टेन यूएसडी तक का होगा, अगर होगा भी तो एक बड़ा रिजेक्शन बीटीसी में देखने को मिलता है, बड़ा ड्रॉप, तो टेन यूएसडी को ये कॉइन ऑलमोस्ट मेंटेन करेगा, क्योंकि टेन यूएसडी वाला जो लेवल है वो इस कॉइन को वीकली के अंदर एक अच्छा खासा सपोर्ट बन जाएगा। अभी पिछले वीक की क्लोजिंग 9.8 से ऊपर देखने को मिली है। जैसे ही ये कॉइन टेन यूएसडी से ऊपर क्लोज करता है, और कल संडे है और मंडे मॉर्निंग को जो क्लोजिंग होगी वो वीकली क्लोजिंग भी होगी, और तब तक टेन यूएसडी तक आने के इसके कोई चांसेस भी नहीं है। तो टेन यूएसडी से ऊपर जैसे ही क्लोज करता है तो फिर नेक्स्ट जो स्टेबिलिटी स्टेबिलिटी लेवल है, जैसे प्रीवियसली इस कॉइन ने 7.5 से ड्रॉप लिया था और 5.5, 5.8, 5.2 पर स्टेबिलिटी मेंटेन की थी, जो बड़ा ड्रॉप था। इस टाइप का ड्रॉप अगर इस कॉइन में 14 15 से होता भी है तो ये कॉइन ट्वेल्व टेन यूएसडी से ऊपर ही 11, 12, 11.5 ऐसे लेवल पर स्टेबिलिटी मेंटेन करेगा। तो जिनकी बाइंग एट यूएसडी, नाइन यूएसडी तक की है वो ऑलमोस्ट सेफ है अगर वो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं। हालांकि टेन यूएसडी की बाइंग थोड़ी रिस्की है, ये आपको ध्यान रखना है, तो एग्जिट कर जाना है। दूसरा, अगर आप ऊपर वाले लेवल में बाई कर लिए हैं इस कॉइन को थर्टीन, थर्टीन पॉइंट फाइव या फोर्टीन पर, ये आपकी बहुत ज़्यादा रिस्क एंट्री, मतलब टेन यूएसडी से ऊपर की आपकी किसी भी टाइप की एंट्री बहुत रिस्की है। एंट्री आपको नहीं लेनी है ऐसे बेसिस पर कि ये कॉइन मूव करेगा, हम एंट्री लेते हैं, बीच में फ्लक्चुएशन होगी, ऐसे लेवल पर कभी भी एंट्री नहीं लेनी है जहां से कॉइन के ड्रॉप होने के भी चांसेस हो। और बीटीसी ड्रॉप करता है तो ये भी ड्रॉप करेगा, और ऐसा कंपलसरी नहीं है कि हर बार बीटीसी ने ड्रॉप किया और ये कॉइन क्विक रिकवर कर गया, क्विक मूव कर गया, ऐसा हर बार नहीं होगा। इसलिए एक लेवल के बाद फिर, हालांकि ये कॉइन अभी भी बुलिश है और 16 18 तक बहुत ज़्यादा करेक्शन के चांसेस नहीं रहेंगे। 16 18 के बाद फिर क्या सिनेरियो बनता है वो हम बता देंगे। बाकी एंट्री लेना चाहते हैं तो टेन यूएसडी के अराउंड में आप एंट्री ले सकते हैं, प्राइस अगर वहाँ आती है तो ही। ऐसा कंपलसरी नहीं है कि वहाँ प्राइस आएगी तो एंट्री, मतलब नहीं आएगी तो एंट्री नहीं मिलेगी मान लीजिए, तो क्या हो जाएगा। दूसरे बहुत कॉइन्स हैं, लेकिन ऐसे कॉइन में कभी भी एंट्री नहीं लेनी है जो ऊपर वाले लेवल पर ऑलरेडी अच्छा मूव कर रहा है। हम एंट्री जब जब अपॉर्चुनिटी रहती है हम एंट्री शेयर करते हैं।
तो जैसा मैंने आपको बताया, जो जितने टाइम होल्ड करना चाहते हैं सिक्सटीन एटीन तक होल्ड कर सकते हैं। और भी कुछ लेवल्स रहेंगे, ऊपर जाने के चांसेस रहेंगे, हम आपको बताते रहेंगे। बाकी कुछ पार्ट ज़रूर सेल करके प्रॉफिट जनरेट करते रहें। जैसे आपकी टू पॉइंट थ्री फाइव की बाइंग फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं कि आपको प्रॉफिट बुक करना है। लेकिन टेन यूएसडी के अराउंड की बाइंग है तो कुछ पार्ट आपको फोर्टीन फिफ्टीन के अराउंड में ट्वेंटी परसेंट पार्ट ही भले ही सेल करना है, लेकिन कुछ पार्ट का प्रॉफिट बुक ज़रूर करना है। इसके अलावा जो भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, Chat एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.